Hello guys, my name is Dharmendra, welcome to my channel Medical Science Education. आज आयुर्वेदिक जड़ी बूटी में एलोवेरा घृतकुमारी के फ़ायदे और नुकसान के बारे में बात करेंगे। एलोवेरा या घृतकुमारी एक सकुलेंट प्लांट है। एलोवेरा की पत्तियाँ हरी और मांसल होती हैं। एलोवेरा या घृतकुमारी का botanical name Aloe barbadensis, Aloe ferox, Aloe perryi है। दुनिया भर में 180 से ज़्यादा की प्रजातियाँ पाई जाती हैं। एलोवेरा की फैमिली लिलिएसी है। इंग्लिश में एलोवेरा कहते हैं, मराठी में कोरफड़ कहते हैं एंड हिंदी और संस्कृत में घृतकुमारी के नाम से जाना जाता है। मेडिसिनल पार्ट का जो यूज होता है मेनली लीफ, पल्प और जूस का यूज किया जाता है। अगर हम बात करें केमिकल कंस्टिट्यूएंट की, इसमें मोस्टली जो केमिकल कंस्टिट्यूएंट पाया जाता है एलोइन के थ्री आइसोमर्स पाए जाते हैं, barbaloins, beta barbaloins and isobarbaloin पाया जाता है। एलोवेरा में पाए जाने वाले अदर केमिकल कंस्टिट्यूएंट की बात करें तो इसमें अमार्फस फॉर्म में aloin, resin and emodin, aloe emodin पाया जाता है। बर्बेलोइन जो है वो येलो कलर का bitter and water soluble crystalline है, जो कि ग्लाइकोसाइड फॉर्म में पाया जाता है। इस स्लाइड से हम केमिकल स्ट्रक्चर के बारे में समझेंगे। यहाँ पे एलोइन, एलो एमोडिन एंड एलोसिन के स्ट्रक्चर्स दिए गए हैं। एलोवेरा के अगर हेल्थ बेनिफिट और मेडिसिनल यूजेज की बात करें तो एलोवेरा एक सेफेस्ट एंड स्टिमुलेटिंग परगेटिव है। लेकिन अगर एलोवेरा का यूज अगर हायर डोजेज में किया जाए तो ये एक अबॉर्शन का कारण बन सकता है। एलोवेरा का मोस्टली यूज हम कॉस्मेटिक प्रिपरेशन में करते हैं, जिसमें हम कॉस्मेटिक प्रिपरेशन में pimples, acne and mouth ulcer का ट्रीटमेंट के लिए करते हैं। एलोवेरा का यूज जो है एंटीबैक्टीरियल के रूप में किया जाता है एंड वर्मीफ्यूज की तरह किया जाता है, जिसमें पैरासाइट वार्म को बाहर निकालने के लिए यूज किया जाता है। एलोवेरा का यूज इम्यूनागॉग की तरह भी यूज होता है, जिसमें मेंस्ट्रुएशन फ्लो को इंक्रीज करने के लिए प्रयोग में लाया जाता है। अगर हम एलोवेरा की फार्माकोलॉजिकल प्रॉपर्टी की बात करें तो ये angiogenic, antifungal, anti inflammatory, immunomodulator, anti cancer, antimicrobial, antioxidant की तरह प्रयोग में लाया जाता है। अगर एलोवेरा का हम एडवर्स रिएक्शंस देखेंगे तो इसमें बार्बोलाइन जो केमिकल है वो लग्जेटिव इफेक्ट कॉज करता है, जिससे कि डायरिया का प्रॉब्लम हो सकता है, इलेक्ट्रोलाइट इम्बैलेंस कॉज कर सकता है, किडनी डिसफंक्शन हो सकता है, डर्मेटाइटिस एंड फोटोटॉक्सिसिटी भी हो सकता है एंड एक्यूट लीवर डैमेज का भी चांसेस रहता है। Thank you for watching this video. Like and subscribe for more information.